नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है हमारी चैनल Desi Tips Hindi में। आज का जो टॉपिक रहेगा वो होगा कि सफेद बालों को किस प्रकार से काला किया जाए। अगर आपकी उम्र कम है, अगर आपके बाल कम उम्र में सफेद हो गए हैं या सफेद होना शुरू हो गए हैं तो इस नुस्खे की मदद से आप बहुत ही जल्दी से अपने बालों को काला कर सकते हैं। अगर आपको बाल झड़ने की प्रॉब्लम है तो उनसे भी आप यहाँ छुटकारा पा सकते हैं। बाल सुंदर बनाने के लिए अक्सर कुछ लोग कई तरीके के hair beauty products, hair colour और hair जेल प्रयोग करते हैं, जो कई बार फायदा करने की बजाय नुकसान भी करता है, जिससे बालों का झड़ना और कम उम्र में बाल सफ़ेद होना शुरू हो जाता है। आजकल नौजवान लड़के लड़कियों में वाइट hair की प्रॉब्लम्स बढ़ने लगी है। दोस्तों, अगर आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो शुरुआत में ही अगर आप उसकी देखभाल करें तो इस समस्या का समाधान हो सकता है और आपके जो सफ़ेद बाल हो रहे हैं कम उम्र में उनको भी यहाँ रोका जा सकता है। सफ़ेद बाल को छुपाने के लिए बहुत से लोग color या dye का प्रयोग करते हैं, इससे कुछ वक्त के लिए बाल काले दिखते हैं। अगर आपको सफ़ेद बाल काला करना है तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। यहाँ मैं जो नुस्खा बताऊंगा बिल्कुल नेचुरल होगा, सभी चीज़ें आपको आपके घर में आसानी से मिल जाएंगी। मगर उससे पहले ये भी जान लेना ज़रूरी है कि आपके बाल कम उम्र में सफ़ेद हो गए हैं तो उनका क्या कारण है। तो हम यहाँ कुछ आपको कारण बताते हैं। अगर आप ज़्यादा मानसिक तनाव लेते हैं, खाने पीने की गलत आदतें हैं, शरीर में प्रोटीन की कमी है, बालों की सही तरीके से अगर देखभाल नहीं करते, dye या hair color का अधिक प्रयोग करते हैं, किसी hair ब्यूटी प्रोडक्ट का साइड इफेक्ट भी यहाँ आपको हो सकता है। तो ये सब दोस्तों कुछ कारण हैं जो आपको हो सकते हैं, तो आप इन चीज़ों का ख्याल रखिए। बहुत ज़्यादा प्रोटीन वाली जो चीज़ें आती है, खाद्य चीज़ें, वो यहाँ लीजिए। तो आइए बिना बकबक किए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ दोस्तों नुस्खा बनाने के लिए सबसे पहली जो चीज़ की यहाँ हम ज़रूरत रहेगी वो होगी कोकोनट ऑयल की। तो कोकोनट ऑयल हर किसी के घर में होता है, आपको यहाँ आसानी से कोकोनट ऑयल मिल जाएगा। तो आपको लगभग इस तरह की एक खाली कटोरी में लगभग से यहाँ एक चम्मच जितना है जो कोकोनट ऑयल है वो यहाँ ले लेना है। हमने यहाँ एक चम्मच कोकोनट ऑयल ले लिया है। अगर आप लड़की है, अगर आपके बालों की ग्रोथ थोड़ी ज़्यादा है तो आप ज़्यादा कोकोनट ऑयल ले सकती है। उसके बाद दूसरी जो सबसे खास चीज़ रहेगी जिसके बिना यह नुस्खा अधूरा रहेगा वो चीज़ होगी यहाँ आपको लेना होगी काली मिर्च। जी हाँ दोस्तों, आपको सुनने में थोड़ा अजीब लगेगा, मगर आप ये कुछ दिन यूज़ करेंगे तो आपको इसका रिजल्ट बेहतर से बेहतर मिलने वाला है। तो आपको यहाँ ये काली मिर्च यूज़ नहीं करनी, इसका आपको एक पाउडर तैयार कर लेना है। लगभग से आपको आधा चम्मच जितना ये जो काली मिर्च का पाउडर है आपको यहाँ यूज़ करना होगा। तो आपको इतना काली मिर्च का पाउडर यहाँ जो आपने कोकोनट ऑयल लिया था आप उसमें यहाँ ऐड कर दीजिए। अब तीसरी जो चीज़ रहेगी वो सबसे ज़रूरी है। तो जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ यूज़ करना होगा लेमन का। आपने कभी कहीं ना कहीं तो सुना होगा कि नींबू से हमारे बाल रूखे सूखे हो जाते हैं, मगर ये हमारे बालों को काला करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। तो आप इस नींबू को स्किप ना करें तो बेहतर अच्छा होगा। आपको दोस्तों यहाँ यूज़ करना होगा सिर्फ एक चम्मच नींबू का रस।
तो हम यहाँ लगभग एक चम्मच जितना है जो नींबू का रस है वो इसमें ऐड कर देंगे। अब नुस्खा बिल्कुल तैयार हो गया है। इसके अलावा आपको एक चीज़ और करनी है, आपको इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब ये दोस्तों अच्छी तरह से मिल जाए तब आपको इसको दो से तीन मिनट तक धूप में रखना है। ये देखिए हमारा मिश्रण अच्छी तरह से तैयार हो गया है। अब ये नुस्खा चाहे लड़का हो या लड़की, कोई भी यहाँ यूज़ कर सकता है। यूज़ करने के लिए सबसे बेस्ट जो टाइम रहेगा वो होगा रात को सोने से पहले। तो आप अपने बालों को अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए रात को सोने से पहले, बिल्कुल अच्छी तरह से जब सूख जाए। अगर आपके बाल में ऑयल है तो आप अच्छे से शैम्पू वगैरह करके ऑयल को निकाल लीजिए। उसके बाद ही आप इस नुस्खे का यूज़ अपने बालों में कर लीजिए। लगभग से आपको बालों में इसको पाँच से सात मिनट तक मालिश करनी है और आपको ख्याल ये रखना है कि आपके बालों की जो जड़ होती है उसमें आप अच्छे से बिल्कुल हल्के हाथों से आप मालिश करते रहिए। पाँच से सात मिनट बाद मालिश करने के बाद आप इसको मॉर्निंग तक यूं ही छोड़ दें। मॉर्निंग में उठ के अगर आप चाहें तो किसी अच्छी ब्रांड का जो हर्बल शैम्पू आता है उनसे अपने बालों को वॉश कर सकते हैं। वॉश करने के बाद आप अपने बालों को अच्छे से सुखा लीजिए। उसके बाद अगर आप चाहें तो यहाँ आप कोकोनट ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। आपकी बालों की केयर करने के लिए कोकोनट ऑयल बहुत ही ज़रूरी है, चाहे आंवले का ऑयल हो चाहे बादाम का, कोई भी ऑयल हो, हफ्ते में दो से तीन बार अपने बालों में लगाना ही चाहिए। तो दोस्तों हफ्ते में दो बार आप ये नुस्खा यूज़ कीजिए। अगर आप इसका एक बार यूज़ करते हैं तो आपको इसके बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। तो आप खुद ही हमें कहेंगे कि नुस्खा बहुत ही अच्छा है। तो वीडियो अगर पसंद आया हो तो शेयर करना ना भूले, लाइक करना ना भूले। मैं मिलूंगा नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।